नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि डोलोविन स्पास टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है दोलोविन स्पास टेबलेट को कैसे लेना चाहिए और दोलोविन स्पास टेबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि दोलोविन स्पास टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में दोलो डोलोविन स्पास टेबलेट का उपयोग मुखे रूप से पेट दर्द को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा पत्थवी का दर्ध होने पर और महिलाओं में मासिक धर्म के दोरान भी दर्ध से राहत पाने के लिए डोलोविन स्पास टैबलेट का उप्योग किया जाता है. अब हम डिसकस करेंगे की डोलोविन स्पास टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है. डोलोविन स्पास टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेकमेंडेड होता है. आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डोक्टर डोलोविन स्पास टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं. डोलोविन स्पास टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको डोलोविन स्पास टैबलेट को लेने से पहले डोक्टर से परामर्ष लेना चाहिए. और डोक्टर की स अलाह के बिना डोलोविन स्पास टैबलेट को नहीं लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि डोलोविन स्पास टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं. वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में डोलोविन स्पास टैबलेट की वजह से कोई साइड इफे जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, चक्कराना, सीने में, जलन और मुव में सूखापण होना आधी साइड इफेक्ट्स डोलोविन स्पास टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की डोलोविन स्पास टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में डोलोविन स्पास टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर डोलोविन स्पास टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं है. इसलिए यदि किसी व्यक्ति को किड्नी या लिवर की कोई गंभीर बीमारी है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए. दोलोविन स्पास टैबलेट को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्चता होती है क्योंकि दोलोविन स्पास टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को चक्कर आ सकते हैं. अगर किसी व्यक्ति को दोलोविन स्पास टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रीडेन से एलरजी है, तो ऐसे व्यक्तियों को डोलोविन स्पास टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी पताना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं डोलोविन स्पास टैबलेट को ले सकती है या नहीं प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए डोलोविन स्पास टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डोलोविन स्पास टेबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डोलोविन स्पास टेबलेट क नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डोलोविन स्पास टेबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट क कीप